नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब लोग? आज की टॉपिक है, घर पर अगर सूतक लगी हुई है तो ठाकुर जी की सेवा हम कैसे करें। देखिए, सूतक दो प्रकार का लगता है, एक किसी की जन्म के समय और दूसरा किसी की मृत्यु के समय। मृत्यु के समय लगे लगने वाले जो सूतक है, इसको पातक भी बहुत जगह कहा जाता है। इन समय भगवान के पट बंद रहता है, भगवान को छुआ नहीं जाता है और कोई भी सेवा या पूजा अर्चना घर पर नहीं होती है। भगवान शुद्ध या अशुद्ध नहीं होते हैं। इस समय हम लोग अशुद्ध रहते हैं, हमारा जो एनवायरनमेंट है, मानसिक स्थिति है, ये अशुद्ध रहते हैं। इसी वजह से शास्त्र अनुसार इस समय भगवान को छूना या उनको पूजा करना मना किया जाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि छोटे से बाल गोपाल के स्वरूप जिनके घर में बाल गोपाल की सेवा है या बाल राधा रानी की सेवा है, वो किस तरह से सूतक के समय भगवान की सेवा करे, क्योंकि उनकी नित्य सेवा होती है और उनको डेली भोग चढ़ाना, डेली स्नान श्रृंगार करना और डेली शयन करवाना, ऐसे नियम बहुत ज़्यादा लोगों ने लेके रखा है। कहने का मतलब यह है कि कोई एक दो ही है जो गोपाल जी की सेवा तो करते हैं पर उनको सुलाने का या उनको जगाने का काम नहीं करते हैं। तो इस समय आपको कुछ नियम ऐसे बता रही हूँ, कुछ उपाय ऐसे बता रही हूँ जिससे आप सूतक के समय गोपाल जी की सेवा कर सकते हैं। सबसे पहला है कि अगर आपके घर में सूतक लगा है या पातक लगा है, आप अपने गोपाल जी को अपने पड़ोसी में, किसी रिलेटिव्स में, किसी को ऐसा कोई है जो आपके आसपास रहते हैं, आपका जानकार है और आपके गोपाल जी को बड़े प्रेम से वो थोड़े दिन के लिए सेवा के लिए रख लेंगे, तो फिर आप उनको गोपाल जी दे आए। अगर आपके घर में ऑलरेडी सूतक लग चुका है, आप अपने घर के खाना उनको नहीं दे सकते, भोग नहीं दे सकते, तो आप कुछ पैसे उनको दे के आए जिससे वो भोग खरीद के आपके गोपाल जी को भोग लगा सकते हैं। दूसरी उपाय, घर पे अगर 12 साल से नीचे कोई बच्ची है या बच्चा है, आप उनसे गोपाल जी की सेवा करवा सकते हैं। 12 साल के नीचे जो माना जाता है वो बाल स्वरूप है और इस समय दोष नहीं लगती है। तीसरी उपाय, घर पर अगर आपके यहाँ आसपास कोई आपकी बेटी या ननद है जो शादीशुदा है, कहने का मतलब यह है कोई घर का ही लोग जिनकी शादी के बाद गोत्र चेंज हो चुका है, वो घर पर रह के भी गोपाल जी की सेवा कर सकते हैं। तो ऐसे में आप गोपाल जी की सेवा उनको दे सकते हैं। चौथा उपाय ऐसा रहता है जिसमें आप अपने गोपाल जी का कहाँ कहीं किसी को दे भी नहीं सकते, घर पर ऐसा कोई नहीं है जो उनकी सेवा कर सकते हैं।
यानी कि आपके पास इन तीनों उपाय को मानने के लिए कोई रास्ता नहीं है। उस वक्त आप गोपाल जी को जब भी सूतक लगे, आपको खबर आ गया है, आप पहले स्नान कर लीजिए, गोपाल जी का तुरंत स्नान श्रृंगार करवा दीजिए और फिर उनके अपने आसन में विराजमान कर दीजिए। ढेर सारा उनके सामने लड्डू और ड्राई फ्रूट्स वगैरह जो कि अगले 10-12 दिन तक ख़राब नहीं होगी, ऐसे मधु, हनी जिसको कहते हैं, ये सारी चीज़ें, सूखा भोग, सिंदाना रख सकते हैं, रामदाना रख सकते हैं, बतासा रख सकते हैं, बेसन के लड्डू, कई प्रकार के लड्डू आते हैं, इत्यादि रख दीजिए गोपाल जी के सामने और वो दृष्टि भोग यहाँ से लगाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप एक गौ माता रख दीजिए ठाकुर जी के सामने। वैसे सूतक पातक की बात नहीं है, जिनके घर में laddu Gopal जी विराजमान है, कान्हा जी विराजमान है, उनके घर में छोटा सा ही सही पर एक गौ माता होना आवश्यक होता है। तो गौ माता रख दीजिए। जब भगवान कान्हा जी को ना जब बाल स्वरूप है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा समय अपना गौ माता के पास ही जो अपना समय बिताते थे। गौ माता उनको मातृस्वरूप प्रेम करते हैं, उनका खाने पीने का, उनका हर चीज़ का ध्यान रखते हैं। इसके अलावा आपके पास अगर अष्टसखी है तो आप अष्टसखी को विराजमान कर सकते हैं। मान्यता अनुसार जब भी, भी हम गोपाल जी की सेवा नहीं कर पाते हैं तो अष्टसखी को हम इस दायित्व को देते हैं और अष्टसखी बड़ी प्रेम पूर्वक राधा रानी के साथ ये गोपाल जी की सेवा करते हैं। भगवान कृष्ण की बाल स्वरूप बोले चाहे भगवान कृष्ण के किशोर स्वरूप बोले, सभी का ही सेवा वो करते हैं, बड़े प्रेम से करते हैं। बाकी आप जो है अगले जितने दिन तक सूतक लगा हुआ है उतने दिन तक भगवान को स्पर्श ना करें। सुबह और शाम स्नान होने के बाद ठाकुर जी के सामने हाथ जोड़ करके ठाकुर जी को बस इतना ही आग्रह करें कि ठाकुर जी आप शयन कर ले, ठाकुर जी आप जाग जाए। इनको फिजिकली शयन करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस समय, क्योंकि जैसे हम कान्हा किशोरी जी की बड़ी विग्रह को शयन करवाते हैं, सिर्फ उनको आग्रह करते हैं, उसी तरह से गोपाल जी को भी हम आग्रह करेंगे और मानसिक तरीके से ही गोपाल जी की पूजा अर्चना, स्नान, शयन, श्रृंगार वगैरह करेंगे। मन ही मन अगर आप भगवान को शयन करवाते हो, श्रृंगार करवाते हो, खाना के लिए खाना खा लो, भोग ग्रहण कर लो इत्यादि, मन में ही अगर आप ये प्रेम भाव से भगवान को आ, सोचते हो, भगवान के लिए सोचते हो, भगवान के लिए करते हो, तो आपकी ये मानसिक सेवा भी वो एक्सेप्ट करते हैं, ग्रहण कर लेते हैं। क्योंकि गोपाल जी बाल स्वरूप में भी है, लेकिन हमें इस चीज़ को बिल्कुल भूलना नहीं चाहिए कि भले ही वो बाल स्वरूप में है, पर है वो भगवान श्री विष्णु श्री कृष्ण का एक बाल स्वरूप, तो भगवान है और हमें कुछ मर्यादा अपना रखना चाहिए। एक सीमा रेखा के अंदर ही भक्त और भगवान का जो है जो रिश्ता होता है। बाकी आजकल बहुत लोग पीरियड्स में भी ठाकुर जी की सेवा करते हैं, बहुत लोग सूतक पातक में भी सेवा करते हैं, ये उनकी श्रद्धा है। मैं इस बारे में कहना कुछ नहीं चाहती हूँ, क्योंकि भक्त और भगवान के बीच का जो रिश्ता है वो भगवान खुद डिसाइड करते हैं, उसमें हम कुछ कह नहीं सकते।
पर जो शास्त्र सम्मत सही है या गलत है वो कहना मेरा फ़र्ज़ है। बाकी आपको जैसा ठीक लगे आप उस तरह से सेवा दे सकते हैं। आशा करती हूँ आज के वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और जिन जिन को भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है वो इस वीडियो को देखकर काफ़ी फ़ायदेमंद रहे होंगे। सिर्फ सूतक और पातक नहीं, जब उन दिनों में पीरियड्स के टाइम पे लड़कियाँ या औरत ठाकुर जी को स्पर्श नहीं कर पाते हैं तो उस समय भी काफ़ी क्वेश्चंस आता है कि पीरियड्स के टाइम पे किस तरह से हमें सेवा करनी चाहिए। तो आप बिल्कुल इसी मेथड से अपनी मानसिक सेवा देके और सूखा फल वगैरह, सूखा जो ड्राई फ्रूट्स होता है, बाकी चीज़ें होते हैं, भोग ठाकुर जी के सामने रखे, एक बॉटल में भरकर जल रख दीजिए। सूखा फूल कभी नहीं रखना चाहिए। एक तुलसी की माला ठाकुर जी को पहना के रखे, इसमें भोग में हमेशा तुलसी के साथ ही ठाकुर जी ग्रहण करेंगे। तो छोटे-छोटे कुछ उपाय ये कर लीजिए, साथ में गोमाता ज़रूर रख ले। तो इन उपायों के हेल्प से आप ठाकुर जी की सेवा भी कर पाएंगे और जो है आपको शास्त्र सम्मत तरीके से भी आप सेवा कर पाएंगे, क्योंकि मानसिक सेवा करने से कोई कभी किसी वक्त किसी भी हालत में नहीं रोक सकते। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर ले, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर ले। क्या पता इस वीडियो बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व कर दे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को राधे राधे।